नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक प्लीज़ अवश्य करिए। आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं HHP लोको में जो Circuit Breaker है उसको रिसाइकिल करने का तरीका। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि ये जो Circuit Breaker है इसको हम रिसाइकिल करते क्यों हैं। तो ट्रेन वर्किंग के दौरान जब हम ट्रेन को वर्किंग करते हैं, अगर उस दौरान हमारे कुछ इलेक्ट्रिकली फॉल्ट या न्यूमेटिकली फॉल्ट आ जाते हैं तो इनको दूर करने के लिए तो उस संबंधित Circuit Breaker का रिसाइकिल करते हैं। अब इलेक्ट्रिकली फॉल्ट में क्या-क्या होता है? टीसीसी से संबंधित कोई भी फॉल्ट आ जाए, जैसे हमारा टीसीसी कम्युनिकेशन फेल का दिखा रहा हो, fail to acknowledge load request, fail to acknowledge dynamic brake, fail to acknowledge direction, इससे संबंधित कुछ आ सकता है। या हमारा आ जाए कि ऑक्सिलरी जनरेटर जो है हमारा उसका आउटपुट नील बता रहा है, या जो कंपेनियन अल्टरनेटर हमारा लगा है उसका आउटपुट नील हो जाए, या हार्ड क्रोबार फायर्ड का मैसेज आ जाए, या टी बी हमारा जीरो हो जाए। तो ये सब इलेक्ट्रिकली फॉल्ट हैं। जब इस टाइप के फॉल्ट आते हैं तो हमको इलेक्ट्रिक वाले कुछ Circuit Breaker का रिसाइकिल करना पड़ता है। जैसे टीसी से संबंधित है तो टीसीसी या टीसीसी वन या टीसीसी टू या सीमेंस वाले में छः लगे हुए हैं, TC one, TC two, TC three, TC four, TC five, TC six. Auxiliary generator के लिए ए जी एफ बी का करेंगे। इस तरह जो हमारे ई एम टू थाउजेंड जो हमारा कंप्यूटर है वो, वो जिससे जिससे संबंधित है उसमें कोई प्रॉब्लम आएगी तो हम उस संबंधित Circuit Breaker का रिसाइकिल करेंगे। अब अगर न्यूमेटिकली कोई फॉल्ट है, न्यूमेटिकली फॉल्ट में क्या हो सकता है कि हमारा लो एम आर प्रेशर हो, या पीसीएस एक बार नॉकआउट होने के बाद रिकवर ना हो रहा हो, जैसे वो मैसेज आता है ना कि ए नाइन को इमरजेंसी साठ सेकंड रखेंगे या एफ एस पे दस सेकंड रखेंगे, वो हमने किया लेकिन उसके बाद भी रिकवर ना हो रहा हो, तो ऐसे में हम एम ए बी जो Circuit Breaker है उसकी रिसाइकिल करते हैं। अब बात करते हैं कि रिसाइकिल का तरीका क्या है। सबसे पहले हमारा ट्रेन स्टॉप होना चाहिए और सिक्योर होना चाहिए। इसका मतलब एस ए नाइन हम अप्लाई कर दें और हैंड ब्रेक लगा दें।
और अगर आप ग्रेडियंट सेक्शन में हैं तो वुडन वेज का भी यूज़ करें। उसके बाद हमको लोको को सिक्योर करना है। इसका मतलब थ्रॉटल हैंडल को हम आइडल पे करेंगे, रिवर्सर हैंडल को हम सेंटर पे करेंगे, आइसोलेशन स्विच को आइसोलेट करेंगे और जो हमारा ई आर और जी एफ ये जो स्लाइडर स्विच है इसको भी हम ऑफ करेंगे। अगर डुअल कैब वाला लोको है तो असिस्टेंट साइड लगा होता है और सिंगल कैब वाला है तो लॉन्ग हुड कंट्रोल स्टैंड पे लगा होता है। जी एफ Circuit Breaker को जो कि ई सी सी वन में है इसको भी हम ऑफ कर देंगे। अब हम ई सी सी वन पर जाएंगे और सबसे पहले कंप्यूटर कंट्रोल, ये जो Circuit Breaker है ये येलो स्ट्रिप में लगा होता है और इसके ऊपर एक सेफ्टी कवर लगा होता है जिसको प्रोटेक्शन कवर कहते हैं। तो प्रोटेक्शन कवर के अंदर ये कंप्यूटर कंट्रोल का Circuit Breaker है, इसको हम चाबी या किसी की चीज़ की सहायता से इसको हम क्या करेंगे, ऑफ कर देंगे। उसके बाद जो संबंधित Circuit Breaker है, मतलब जिस चीज़ का हमको Recycle करना है उस संबंधित Circuit Breaker को हम ऑफ करेंगे। जैसे अगर हमको टीसीसी का करना है तो टीसीसी, एमएबी का करना है तो एमएबी, एजीएफबी का करना है तो एजीएफबी, इवेंट रिकॉर्डर का करना है तो इवेंट रिकॉर्डर, जो भी संबंधित Circuit Breaker का Recycle करना है इसको भी अब क्या करेंगे, हम ऑफ कर देंगे। और अब उसके बाद हम लगभग 30 सेकंड तक वेट करेंगे और उसके बाद संबंधित Circuit Breaker को ऑन करेंगे और उसके बाद हम ये जो कंप्यूटर कंट्रोल Circuit Breaker है येलो कलर वाला, इसको भी अब हम ऑन कर देंगे। इसके बाद हम डिस्प्ले पे देखेंगे मैसेज रहता है कि ए नाइन हैंडल को यानी ऑटोमेटिक ब्रेक हैंडल को एफ एस पे रखना है फॉर 10 सेकेंड, क्योंकि पेनाल्टी लग गई होती है। तो अब हम ए नाइन को एफ एस पे रखेंगे 10 सेकेंड के लिए। उसके बाद मैसेज फिर चेंज होगा कि A nine put in run position. तो हम ए नाइन को क्या करेंगे, अब 10 सेकंड बाद जब मैसेज आ जाएगा तो उसको रन पे कर देंगे, जिससे कि हमारा ये 10 सेकंड वाली पेनाल्टी रिकवर हो जाएगी और हमारा बीपी प्रेशर फिर से बिल्डअप हो जाएगा। यहाँ पर एक चीज़ हम ध्यान रखेंगे कि मूविंग गाड़ी में हम किसी भी Circuit Breaker का Recycle नहीं करेंगे, किसी भी Circuit Breaker को ऑफ नहीं करना है जब गाड़ी हमारी चल रही हो।
तो इस तरह हम Recycle किसका किसका कर सकते हैं, टीसीसी का और AGFB का और MAB का और ख़ुद कंप्यूटर का और इवेंट रिकॉर्डर का। तो इस तरह हम HHP लोको में Circuit Breaker का Recycle करते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। धन्यवाद।